हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं youlikeelectronics। और दोस्तों, जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा था, ये जो हमारा Bass Tube Amplifier है, इसको घर पे और कार में कैसे यूज करना है दोनों के बारे में मैंने बताया था। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस Bass Tube Amplifier में Audio Pannel लगाकर दिखाऊंगा, क्योंकि ये जो हमारा Bass Tube Amplifier होता है इसमें 95% ऐसे ही मॉडल आते हैं, पाँच ही परसेंट ऐसे मॉडल है जिसमें यूएसबी और मेमोरी कार्ड का ऑप्शन होता है और ब्लूटूथ का। अगर यूएसबी और मेमोरी कार्ड का ऑप्शन होता भी है तो डिस्प्ले का ऑप्शन नहीं होता है, क्योंकि बेस ट्यूब में उसका ज़्यादा काम नहीं होता है, इसलिए ज़्यादातर इसी मॉडल का सभी बेस ट्यूब आते हैं। लेकिन मैं इसके साथ जो है ये Audio Pannel लगाकर दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप इसको लगा सकते हैं इस बेस ट्यूब के साथ। इसमें कनेक्शन करेंगे पोटेंशियोमीटर का भी, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा ये जो आप सेलेक्टर देख सकते हो यहाँ पे फुल रेंज और लो फ्रीक्वेंसी के लिए, तो इसमें जब हम ऑडियो इनपुट देते हैं तो जब हम फुल रेंज पे रखते हैं तभी ये हमारा वॉल्यूम जो है जैसे जीरो से एक दो तीन करके अप डाउन होता है। लेकिन जब हम इसको लो फ्रिक्वेंसी पे रखते हैं तो ये हमारा वॉल्यूम नहीं है, ये फ्रिक्वेंसी को एडजस्ट करने के लिए दिया गया है। इसीलिए मैं यहाँ पे इस पोटेंशियोमीटर को यूज करूँगा, क्योंकि मैं यहाँ पे Audio Pannel यूज कर रहा हूँ। जब Audio Pannel यूज करूँगा और पोटेंशियोमीटर यूज नहीं करूँगा तो जब हम इसको लो पास फिल्टर पे रखेंगे तो हमारा जो बेस है पूरा फुल रहेगा, वहाँ पे कहीं पे कंट्रोल करने का ऑप्शन नहीं है। फुल रेंज पे ऑप्शन है, ये वॉल्यूम जैसा काम करता है तो यहाँ से आप कर सकते हो, लेकिन बेस पे नहीं होगा, इसलिए मैं इस पोटेंशियोमीटर का भी कनेक्शन इसमें करूँगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे इस वोल्टेज रेगुलेटर का कनेक्शन कर लेता हूँ। तो देखिए, ये हमारा वोल्टेज रेगुलेटर अठहत्तर जीरो पाँच है। जब इसके पहला नंबर पिन में हम 12 वोल्ट देंगे तो तीसरा नंबर पिन से 5 वोल्ट प्लस निकलेगा, बीच वाला ग्राउंड होगा। तो यहाँ पे देखिए, जैसे हम इसमें 12 वोल्ट इनपुट देते हैं बैटरी से, तो यहाँ पे हमारा ये डीसी टू डीसी में पहले जाता है, उसके बाद ये ड्यूअल सप्लाई बना के इसमें देता है। तो देखिए दोस्तों, इसमें दो तरीका से इसका कनेक्शन कर सकते हैं। एक तो 12 वोल्ट इनपुट हो रहा है उसके साथ भी कर सकते हैं, और आउटपुट जो यहाँ पे हो रहा है इसके साथ भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं इसके साथ करूँगा क्योंकि इसमें हमें बेस ट्रेबल का कनेक्शन नहीं करना है, इसीलिए मैं यहाँ पे इसी 12 वोल्ट के यूज में लेने वाला हूँ, क्योंकि अगर बेस ट्रेबल का ऑप्शन यहाँ पे रहता तो इसका कनेक्शन इसके साथ रहता। तो मैं यहाँ पे इसका कनेक्शन करूँगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये जो हमारा अठहत्तर जीरो पाँच है, इसको एडजस्ट करने के लिए आप जो है एक छोटा सा हीटसिंक लगा के यहाँ पे डबल टेप की सहायता से यहाँ पे लगा दे, क्योंकि यहाँ पे ये जितने भी हमारा जो हीटसिंक वाला पार्ट है वो ग्राउंड है। हालांकि यहाँ पे अभी मैं लगा दूंगा, ये इसमें शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। जैसे देखिए यहाँ पे मैं लगा देता हूँ, आप यहाँ पे जो है ऐसे जगह पे लगाए जो इसके बॉडी पे टच ना हो। तो देखिए मैं यहाँ पे इसको इस प्रकार से इस स्क्रू के थ्रू यहाँ पे लगा दिया है।
और ये हमारा जो है इस ग्राउंड से कनेक्टेड है, लेकिन बीच वाला में जो है बैटरी का माइनस वाला जाएगा तो इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप चाहे तो इसको अलग से कनेक्शन करें जो इस बॉडी में टच ना हो तो ये ज़्यादा बेटर होगा। मैं यहाँ पे आपको चेक करने के लिए यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये ऐसे में भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये वाला जो है इस बॉडी में टच ना हो, ये ऊपर ही रहना चाहिए इस प्रिंट से। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे लगा लेना है। और इसमें पहला नंबर पिन तो मैंने आपको बताया था कि हमारा 12 वोल्ट इनपुट के लिए होता है, जो कि पॉजिटिव होता है और बीच वाला ग्राउंड होता है। तो ये वाला दोनों वायर यहाँ पे लगा देंगे और ये जो हमारा वायर है ये कहाँ पे जाएगा, तो देखिए डीसी टू डीसी में आपको इनपुट के सेक्शन में ये एक कैपेसिटर दिखेगा। मैं आपको दूसरे वाले कन्वर्टर पे दिखा देता हूँ। जैसे ये देखिए, ये हमारा डीसी कन्वर्टर है। तो इसमें जहाँ पे हम 12 वोल्ट इनपुट देते हैं वहाँ पे ये आप देख सकते हो इस प्रकार का। तो जहाँ पे बैटरी का कनेक्शन इनपुट होता है वहाँ पे 12 वोल्ट आता है, तो वहीं भी इसका कनेक्शन करना है। तो इसका जो कैपेसिटर है ये वाला देख सकते हैं। तो इस साइड अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए ग्राउंड वाला तो हमारा ये वाला पॉइंट आ ही जाता है कैपेसिटर का, और जो प्लस वाला है वो हमारा फ्यूज से होते हुए इस साइड आता है। तो यहाँ पे ये हमारा प्लस और माइनस हो गया। तो ये जो वोल्टेज रेगुलेटर का जो ये दोनों पिन है, यहाँ पे जो मैं वायर लगा रहा हूँ, तो यहाँ पे इस प्रकार से रेगुलेटर के पहला नंबर पिन और दूसरे नंबर पिन में वायर को लगा लेना है। और इस साइड जो है जहाँ पे 12 वोल्ट यहाँ पे इनपुट हो रहा है वहाँ पे कनेक्शन कर देंगे माइनस प्लस को देखते हुए। तो देखिए इस प्रकार से जो है इसमें इनपुट हो चुका है, ये 12 वोल्ट इनपुट हो जाएगा। उसके बाद ये जो हमारा Audio Pannel में जो कनेक्टर लगता है 5 वोल्ट इनपुट के लिए, तो इसमें हम ये देखेंगे कि माइनस वाला कौन सा है और प्लस वाला कौन सा है। तो माइनस प्लस को देखते हुए इसका कनेक्शन कर देंगे। जो माइनस वाला होगा उसको दूसरे नंबर पिन में कर देंगे और जो प्लस वाला आ रहा है उसे तीसरा नंबर पिन में लगा देंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पे 5 वोल्ट आउटपुट भी हो जाता है जो Audio Pannel में चला जाएगा। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे एक बात बताना चाहूँगा कि इस प्रकार से अगर रेगुलेटर को यहाँ पे लगाते हैं और ये हमारा काम नहीं कर रहा है तो आप इसको जो है अलग से हीटसिंक लगा के अलग एडजस्ट कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि ये ग्राउंड है और यहाँ से इसका ग्राउंड काम नहीं कर रहा है। लेकिन मैं यहाँ पे कनेक्शन करूँगा क्योंकि मेरे एम्पलीफायर में वर्क करता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस प्रकार से 5 वोल्ट के लिए ये कनेक्शन हो जाता है। तो आइए उसके बाद मैं यहाँ पे ऑडियो इनपुट के लिए कनेक्शन करता हूँ। ये जो हमारा Audio Pannel होता है इसमें इस प्रकार से अगर हम कनेक्टर लगाते हैं जहाँ पे ऑडियो आउटपुट हो रहा है तो इसका जो बीच वाला पिन है, ये हमारा ग्राउंड होता है और बाकी ये दोनों हमारा लेफ़्ट और राइट होता है। तो ये जो हमारा पोटेंशियोमीटर होता है दोस्तों, जो कि कुछ इस प्रकार का होता है तो इसका जो पहला नंबर पिन है और दूसरा नंबर पिन है, उसको आपस में एक साथ मोड़ देंगे इस प्रकार से। आप चाहे तो यहाँ पे सिंगल चैनल का भी पोटेंशियोमीटर यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये जो हमारा बेस ट्यूब होता है वो मोनो होता है। लेकिन मैं यहाँ पे ऑडियो इनपुट जो है दोनों में दूँगा और यहाँ से इनपुट दे दूँगा दोनों चैनल पे, ये आगे अपना रेजिस्टेंस के थ्रू मोनो कर लेगा। ठीक है तो आप चाहे तो सिंगल चैनल वाला भी यूज़ कर सकते हो, डुअल चैनल वाला भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे इसको ही यूज़ कर लेता हूँ। तो तीसरा नंबर पिन को इस प्रकार से कनेक्ट कर लेंगे आपस में, क्योंकि ये दोनों ग्राउंड होता है। उसके बाद यहाँ पे ये जो हमारा कनेक्टर है, इसमें बीच वाले को छोड़कर ये दोनों साइड वाला जो हमारा वायर होता है, ये लेफ़्ट और राइट होता है। तो इस दोनों पिन को लेफ़्ट और राइट को इस पोटेंशियोमीटर के दोनों साइड वाला जो पहला नंबर पिन होता है, उसमें डाल देंगे। और ये जो ग्राउंड वाला वायर हमारा आ रहा है बीच वाला, इसको डाल देंगे यहाँ पे, जहाँ पर मैंने दोनों पिन को एक साथ कनेक्ट किया है। इस प्रकार से कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इसमें बीच वाला दो पिन खाली है, तो ये हमारा आउटपुट के लिए है। तो यहाँ से हम तीन वायर निकालेंगे, एक तो हमारा इस ग्राउंड से निकलेगा और दो यहाँ से निकलेगा, लेफ़्ट और राइट। तो आइए मैं यहाँ पे तीन वायर को निकाल लेता हूँ। यहाँ पर मैंने वायर का कनेक्शन कर दिया है। देखिए यहाँ पे बीच वाले से ये दोनों वायर लगा दिया है, जो कि इस वायर के दोनों साइड वाला है और जो ग्राउंड वाला है इसके बीच वाले में मैंने लगा दिया है। तो यहाँ पे जो हमारा आउटपुट करेगा दोस्तों, तो इसमें जो मिडिल वाला वायर है जो कि ब्लू कलर का है, ये हमारा ग्राउंड है, बाकी ये दोनों लेफ़्ट राइट है। तो इसका कनेक्शन कहाँ पे होगा, जहाँ पे आप ऑडियो इनपुट देते हो, यहाँ पे चाहे यहाँ पे। तो इसका जो पिन आ रहा है, ये दोनों पिन एक यहाँ पे आ रहा है और एक यहाँ पे आ रहा है। तो जो हमारा लेफ़्ट और राइट होगा, इस पोटेंशियोमीटर से जो बीच वाला वायर निकलता है, साइड वाला नहीं, बीच वाला दोनों, उस दोनों वायर को यहाँ पे लगा देना है। यहाँ पर मैंने लेफ़्ट राइट पे मैंने लगा दिया है, जो कि आगे रेजिस्टेंस के थ्रू ये मोनो ही होकर इसमें जाता है, लेकिन मैंने यहाँ पे दोनों को लेफ़्ट राइट वाले पे डाल दिया जहाँ पे ऑडियो इनपुट होता है। उसके बाद ये वाला ग्राउंड है, तो नॉर्मली ग्राउंड हमारा ये इसका बॉडी है, तो, तो मैं इसका कनेक्शन यहाँ पे कर देता हूँ। तो इस प्रकार से इसका ऑडियो इनपुट भी हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने इसमें बैटरी और ऑडियो मॉड्यूल का मैंने कनेक्शन कर दिया है। तो इसका कनेक्शन कैसे होगा, इसका जो फुल वीडियो मैंने बनाया हुआ था उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पे Audio Pannel को पाँच वोल्ट यहाँ पे मिल गया है, यहाँ पे ऑडियो इनपुट मिल गया है और ये हमारा पोटेंशियोमीटर है। तो आइए इसमें पावर सप्लाई देते हैं। तो यहाँ पे मैंने पावर सप्लाई दे दिया है और यहाँ पे देखिए हमारा Audio Pannel में सप्लाई आ चुका है और ये अभी हमारा ऑक्स मोड पे है।
यहाँ पे फुल रेंज पे अभी मैं रख रहा हूँ ताकि आवाज़ आपको पता चल सके। मैं यहाँ से वॉल्यूम बढ़ा लेता हूँ।
FM mode. Line in mode.
तो आइए मैं यहाँ पे सॉन्ग प्ले करता हूँ।
US driver mode.
देखिए दोस्तों, अगर ये पोटेंशियोमीटर नहीं लगाते, डायरेक्ट इसमें इनपुट दे देते, तो मैं यहाँ पे सबवूफर मोड पे जो है इसको कंट्रोल नहीं कर पाता। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि मैंने किस प्रकार से ऑडियो मॉड्यूल को इस Bass Tube Amplifier में कनेक्शन करके दिखाया है। तो अगर आपके पास Bass Tube Amplifier है और आप भी चाहते हैं कि इसमें Audio Pannel का कनेक्शन करना, तो आप इस प्रकार से Audio Pannel का कनेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।